CKD reverse हो सकती है, ज़रूर हो सकती है। आप मेहनत करोगे तो CKD भला क्यों रिवर्स नहीं होगी। ओम नमः शिवाय दोस्तों, मेरा नाम है अंकित और आज के वीडियो में मैं खास तौर पर तीन क्वेश्चनों के आंसर देने के लिए आया हूँ। पहला क्वेश्चन, कुछ पेशेंट के अंदर इतनी ज़्यादा नेगेटिविटी आ गई है कि वो उनका कहना ये है कि अब तो डायलिसिस ही एक तरीका बच गया है, ट्रांसप्लांट ही एक ही तरीका बच गया है, CKD तो रिवर्स हो ही नहीं सकती है। दूसरे नंबर पे पेशेंट ये कहते हैं कि सर CKD रिवर्स करने के लिए, क्रिएटिनिन कम करने के लिए कुछ उपाय बता दीजिए। तीसरे नंबर पर पेशेंट ये कहते हैं आप ट्रीटमेंट देने लग रहे हो तो आपका ट्रीटमेंट बाकियों से अलग कैसे है। तो इन सभी क्वेश्चनों का मैं एक एक करके आंसर देना चाहता हूँ। सबसे पहले नंबर पे तो मैं ये बताना चाहता हूँ, अगर आप अपने माइंड में ये नेगेटिविटी रखोगे कि CKD रिवर्स नहीं हो सकती, तो चाहे आप दुनिया का किसी भी प्रकार का ट्रीटमेंट क्यों ना अपना लो, CKD आपकी कभी रिवर्स नहीं होगी। और किसी भी बीमारी को, चाहे वो CKD हो, चाहे वो कैंसर हो, चाहे वो लीवर डिजीज़ हो, किसी भी बीमारी को ठीक करने के लिए माइंड में पॉजिटिविटी का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। आपके पास पॉजिटिव अप्रोच होनी चाहिए कि मेरे को जो बीमारी हो गई है, अब मैं अपनी टेंशन को दूर करके प्रैक्टिकल अप्रोच को अपना करके इस बीमारी से फाइट करूंगा और इसको ठीक करके रखूंगा। अगर आप इस प्रकार की पॉजिटिव अप्रोच रखोगे तो चाहे आप दुनिया का किसी भी प्रकार का ट्रीटमेंट मत लो, केवल पॉजिटिव थिंकिंग के साथ ही आप अपनी बीमारी को बढ़ने से रोक सकते हो। और अगर आप अपनी राइट अप्रोच में ट्रीटमेंट लेते हो तो उसको रिवर्स करने में भी काफ़ी हद तक कामयाब हो सकते हो। तो सबसे पहले नंबर पर जो भी लोग नेगेटिव कमेंट करते हैं कि ट्रांसप्लांट ये एक ऑप्शन है, डायलिसिस ये एक ऑप्शन है, बीमारी से हम बचने नहीं वाले, तो उन लोगों को मैं बताना चाहता हूँ नेगेटिव अप्रोच को छोड़ दीजिए, पॉजिटिव तरीके सोचिए, पॉजिटिव डायरेक्शन में जाइए, तो आप अपनी बीमारी में डेफिनेटली फ़ायदा पा सकते हो। इसके मामले में मैं आपको एक कहानी सुनाना चाहता हूँ। कहानी नहीं, ये रियलिटी है। मेरे पास एक पेशेंट आया, उनका हफ्ते में तीन बार डायलिसिस चलने लग रहा था और उसके दोनों हाथों के फिस्टुला फेल हो गए। दोनों हाथों के फिस्टुला फेल होने के बाद में डॉक्टरों ने जवाब दे दिया, सारे शरीर में सूजन आ गई। सूजन आने के बाद में डॉक्टरों ने कहा भाई अब ये कुछ पल के मेहमान हैं, आप इनको ले करके चले जाओ। मेरे पास फ़ोन आया, बोले सर ये तो ऐसे ऐसे है, क्या ये बच सकते हैं? अब भाई पेशेंट की कंडीशन इतनी ख़राब है, मेरे को भी पता है कि कभी भी कुछ भी हो सकता है, लेकिन मैंने पेशेंट के फैमिली मेम्बर्स को कहा देखिए एक उपाय है, आप डेफिनेटली इसको ट्राई कीजिए और अगर भगवान ने चाहा तो बच जाएंगे। तो मैंने उन्होंने ट्रीटमेंट शुरू करवाया, मैंने उनको उपाय बताया, चम्मच से उनको दवाई देनी चालू करी गई। बहत्तर चम्मच से एक एक चम्मच सुबह दोपहर शाम। थोड़े बहुत दिनों में पेशेंट की सूजन को दूर होने लगे, धीरे धीरे करके सारा यूरिन चालू हो गया और सूजन दूर हो गई। उसके बाद पेशेंट उठ करके बैठने लग गया। अब आप खुद ही सोचिए, अब उस पेशेंट की कंडीशन ऐसी है कि उसका डायलिसिस नहीं हुआ है। पहले उसका हफ्ते में तीन बार डायलिसिस हो रहा था, अब भी उसका डायलिसिस बिल्कुल बंद है और उसके साथ साथ में पेशेंट नॉर्मल खाने पीने लग रहा है और पेशेंट का क्रिएटिनिन जब चेक करवाया तो पाँच पर आकर के रुक गया है।
यहीं इसकी जगह पर आप विपरीत केस लगा करके चलिए। अगर मैं भी उस पेशेंट की कंडीशन देख करके ये कह देता कि ये तो मरेगा, इसके तो बचने के कोई चांस ही नहीं है, और हम ट्राई ही नहीं करते उसको ज़िंदा बचाने के, तो क्या होता? तो तो डेफिनेटली उस पेशेंट को मरना ही था। तो पेशेंट की चाहे किसी भी प्रकार की कंडीशन क्यों ना हो, डायलिसिस हो रहा हो या ना हो रहा हो, या पेशेंट किसी भी सिचुएशन में क्यों ना आया हो, कभी भी नेगेटिविटी को तो रखना ही नहीं चाहिए, पॉजिटिव अप्रोच रखनी चाहिए कि अगर हम मेहनत करेंगे, हम प्रयास करेंगे, सही प्रकार का ट्रीटमेंट लेंगे तो डेफिनेटली हम अपनी बीमारी को रिवर्स कर सकते हैं। अब दूसरे नंबर पर पेशेंट ये पूछते हैं कि सर ये डायलिसिस ये एक लास्ट ऑप्शन बचा है, ट्रांसप्लांट ये एक लास्ट ऑप्शन बचा है। केवल कुछ केस के अंदर में जहां पर पेशेंट की बॉडी बिल्कुल भी सपोर्ट नहीं कर रही है किसी भी प्रकार के ट्रीटमेंट को और पेशेंट के पास ऑप्शन अवेलेबल है कि वो ट्रांसप्लांट करवा सकता है, तो मैं भी ये कहता हूँ कि लास्ट ऑप्शन में आपको ट्रांसप्लांट के लिए जाना चाहिए, क्योंकि हमारा मेन फोकस है पेशेंट की उम्र को बढ़ाना, पेशेंट की लाइफ एक्सपेक्टेंसी को बढ़ाना। अगर पेशेंट के पास ऑप्शन अवेलेबल है और वो ट्रांसप्लांट करवा सकता है तो उसको ट्रांसप्लांट करवा करके अपनी जान को बचाना चाहिए। अब इसके बाद अगले नंबर पे पेशेंट ये कहते हैं कि सर किस प्रकार का ट्रीटमेंट ट्राई करें। मैं अपने हर एक वीडियो में बता चुका हूँ, मात्र 400 से 500 रुपये की मेडिसिन जो आती है किसी भी पंसारी स्टोर पे मिल जाती है। उन्हीं मेडिसिन को ये मेडिकल माफिया वाले या फिर जो ये बड़े बड़े आयुर्वेदा सेंटर खुले हुए हैं, 400-500 रुपये की मेडिसिन को 15,000 30,000 की बना करके बेचते हैं। तो मैं तो ये कहता हूँ कभी भी किसी भी प्रकार की पैक्ड मेडिसिन का प्रयोग नहीं करना चाहिए। डायरेक्टली जड़ी बूटी लाओ, उसका काढ़ा बनाओ और उसको पियो। अब इसके बाद अगले नंबर पे पेशेंट मेरे को ये कहते हैं कि सर आप हमें एक छोटा सा उपाय बता दीजिए जिससे हमारी किडनी ठीक हो जाए। मैं आपको बताना चाहता हूं कि आपको ये कोई खांसी जुकाम बुखार जैसी बीमारी नहीं हो रखी है कि मैं एक छोटा सा उपाय बता दूंगा और आपकी बीमारी ठीक हो जाएगी। मेरे पास पेशेंट 3 महीने, 6 महीने, साल भर से भी इलाज लेने लग रहे हैं। एक पेशेंट ऐसा आया था जिसका 17 क्रेटिनिन था, जिसका कई पेशेंट ऐसे आए 23 क्रेटिनिन थे। अब तक उनका मेरे पास ट्रीटमेंट चलने लग रहा है, वे डायलिसिस से बचे हुए हैं और उसके साथ में उनका क्रेटिनिन 4-5 के करीब आकर के रुक गया है और, और कम आने लग रहा है। तो ये बीमारी एक उपाय से ठीक होने वाली बीमारी नहीं है, आपको लंबे समय तक ऑब्जर्वेशन में ट्रीटमेंट चालू रखना पड़ता है। मेरे पास डायलिसिस पेशेंट आए हैं जिनका यूरिन बिल्कुल बंद हो रखा है, 3 महीने लगे हैं उनका यूरिन खुलने में, यूरिन खुलकर उनका यूरिन आउटपुट बढ़ने में और धीरे धीरे करके डायलिसिस टेपर डाउन करने में। आप खुद सोचिए, जब एक एक महीने, तीन तीन महीने, साल साल भर किसी पेशेंट के ऊपर हमें मेहनत करनी पड़ रही है, वो साल भर तक हमारी ऑब्जर्वेशन में ट्रीटमेंट कंटिन्यू रखने लग रहे हैं, तो क्या एक छोटे से उपाय बताने से आपकी बीमारी ठीक हो जाएगी? ये उपाय से ठीक होने वाली बीमारी नहीं है। आपको चाहे अच्छा लगे या बुरा लगे, आपको ऑब्जर्वेशन में ट्रीटमेंट लेना पड़ेगा और बताया गया सारा ट्रीटमेंट फॉलो करना पड़ेगा, तभी जा कर के आप इस बीमारी में फ़ायदा पा सकते हो।
अब तीसरे नंबर पर पेशेंट हमसे पूछते हैं कि आपके ट्रीटमेंट में औरों के ट्रीटमेंट से क्या ज़्यादा डिफरेंस है। मेरा ट्रीटमेंट टोटली साइंटिफिक है, CKD की हर एक बारीकी को ध्यान में रख करके बनाया गया है। CKD की रिपोर्ट के अंदर में जितने पैरामीटर्स होते हैं, potassium, phosphorus, sodium, chloride, bicarbonate, उसके साथ में पेशेंट का यूरिया, यूरिक एसिड, क्रिएटिनिन, हर एक पैरामीटर को ध्यान में रख करके पेशेंट का डाइट प्लान तैयार किया जाता है और पेशेंट को डाइट प्लान में वो क्या खा सकता है, क्या नहीं खा सकता है, वो दिया जाता है। उसके बाद अगले नंबर पे पेशेंट को CKD का प्रोटोकॉल दिया जाता है, जिसमें किडनी के अंदर में ब्लड सर्कुलेशन को इम्प्रूव करने के लिए फिजिकल एक्टिविटी, नेचुरोपैथी की सेफ थेरेपीज दी जाती हैं, जिससे कि पेशेंट का बीपी कंट्रोल में आता है, पेशेंट की किडनी के अंदर ब्लड सर्कुलेशन इंप्रूव होता है और क्रिएटिनिन, यूरिया, यूरिक एसिड कम आने लग जाता है। तीसरे नंबर पर मेरे किडनी पेशेंट, मेरा जो ट्रीटमेंट है उसकी सबसे ज़रूरी जो चीज़ है वो है हमारा CKD इमरजेंसी प्रोटोकॉल। मेरी हमेशा कोशिश ये रहती है कि मैं पेशेंट को डायलिसिस पे ना जाने दूँ या डायलिसिस अगर चालू हो गया है तो किसी भी प्रकार की इमरजेंसी ना बनने दूँ। CKD इमरजेंसी प्रोटोकॉल को बनाने के लिए मेरे को लाखों रुपए लगाने पड़े हैं। उस प्रोटोकॉल के अंदर में CKD में जितनी भी प्रकार की इमरजेंसी कंडीशन बनती हैं, मैं उन सब का ट्रीटमेंट बताता हूं कि कैसे मात्र घर पर रह करके उन प्रकार की इमरजेंसी को टैकल किया जा सकता है। जैसे कि पेशेंट को एसाइटिस बनने लग गया, सांस भूलने लग गया, भूख लगना बंद होने लग गया, उल्टी आने लग गई, दस्त आने लग गए, CKD के जितने भी प्रकार के इमरजेंसी सिम्टम आते हैं वे सारे सिम्टम्स का सोल्यूशन मैं पेशेंट को घर पर ही बता देता हूँ, ताकि उसको हॉस्पिटल में एडमिट होकर के लाखों रुपए लगाने ना पड़े। कई बार बहुत ज़्यादा इमरजेंसी और क्रिटिकल कंडीशन बन जाती है तो तो हमें जान बचाने के लिए एलोपैथी की सहायता लेनी पड़ती है, लेकिन मेरे 90 से 99 परसेंट 99% पेशेंट की इमरजेंसी को मैं घर पे ही हैंडल करने की कोशिश करता हूँ। तो इस प्रकार का एडवांस और साइंटिफिक ट्रीटमेंट होने की वजह से मेरे ट्रीटमेंट के बहुत अच्छे रिजल्ट होते हैं। सबसे अच्छी बात यह होती है कि मेरा ट्रीटमेंट प्राप्त करने के लिए पेशेंट को कहीं पर एडमिट नहीं होना पड़ता, वो ट्रीटमेंट वो इस ट्रीटमेंट को अपने घर पर ही फॉलो कर सकता है। और दूसरी बात यह है कि कहाँ पेशेंट महीने के इक्कीस हज़ार रुपये लगाता है, हफ्ते के डेढ़ लाख रुपए लगाता है, उसके कंपैरिजन में मात्र कहीं पर एडमिट होने की एक दिन की फ़ीस के बराबर में मेरा महीने भर का ट्रीटमेंट पेशेंट प्राप्त कर सकता है। उसके साथ साथ में गरीब पेशेंट के लिए जो फाइनेंशियली वीक होते हैं उनके लिए हम अलग प्रकार की सुविधाएं भी देते हैं, जिससे कि उनका खर्चा कम रहे। लेकिन अगर पेशेंट हमारे द्वारा बताया गया ट्रीटमेंट अच्छे से घर पर फॉलो करता है, जितनी मेहनत हम पेशेंट के ऊपर करते हैं उतनी मेहनत पेशेंट अपने ऊपर करता है, तो डेफिनेटली हर प्रकार के केस में CKD को रिवर्स किया जा सकता है, पेशेंट के क्रिएटिनिन को, यूरिया को कम लाया जा सकता है। अगर आपके और कोई डाउट रह गए हो तो मेरे को नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ लीजिएगा। इस वीडियो को आखिर तक देखने के लिए धन्यवाद। आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट और है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन का बटन दबा लीजिएगा और इस प्रकार के वीडियोस को शेयर ज़रूर कीजिएगा। आपका एक शेयर किसी भी इंसान के लाखों रुपए बचा सकता है। मैंने जो CKD reverse program के, CKD awareness program के वीडियोस बना रखे हैं उनको ज़रूर देखिएगा।
उनको देखकर आप मेरी सहायता के बिना भी अपनी बीमारी को रिवर्स करने का प्रयास कर सकते हो। और अगर कोई बंदा बहुत ही ज़्यादा फाइनेंशियल गरीब है तो उसके लिए मैंने एक फ्री वीडियो बना रखा है, उस वीडियो को देख करके भी वो अपनी बीमारी को रिवर्स करने का प्रयास कर सकता है। इस वीडियो को आखिर तक देखने के लिए धन्यवाद। Thank you very much, have a nice day. ओम नमः शिवाय।